हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम DD Singh है और आज के सेशन में मैं आपको दो चीजें डिस्कस करूंगा। वन इज द variable और second one is the data type. But variable से पहले मैं आपको प्रिंट और प्रिंटएलएन के ऊपर एक छोटा सा प्रोग्राम और पढ़ाना चाहता हूं। तो चलिए, आपने ये जैसे पैटर्न का प्रोग्राम देखा होगा, अगर आपको पहले से थोड़ा बहुत अगर java आता होगा तो ऐसे प्रोग्राम बनाने के लिए हमको नेस्टेड लूप का यूज करना होता है। बट अभी तो हमें java का बहुत बेसिक सी जानकारी है, हमने सिंपल एक प्रोग्राम बनाया है, तो इट इज नॉट पॉसिबल, ये बिल्कुल भी संभव नहीं है कि हम ऐसा प्रोग्राम बना पाए। बट ये वाली चीज बिना लूप के मैं आपको करके दिखाऊंगा। इस चीज को समझाने के पीछे मेरा जो एजेंडा है, मैं आपको प्रिंट एलएन नाम के मेथड का इंपॉर्टेंस समझाना चाहता हूं कि एग्जैक्टली प्रिंट एलएन में एलएन का क्या इंपॉर्टेंस है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, इस तरह के प्रोग्राम को अगर आप जेन्युइनली बनाना चाहते हैं तो इसके लिए हमें नेस्टेड लूप आना चाहिए। बट अभी नेस्टेड लूप हम आगे चल के बहुत डेप्थ में सीखेंगे पैटर्न के प्रोग्राम। ऐसे समझ लो, ऐसे रईस का बच्चा जो होता है वो वॉकर में होता है, एक तरीके से ये, ये गरीबों का वॉकर है। एक्चुअल में ये पैटर्न का प्रोग्राम बनाने के लिए आइडियली तो हमको नेस्टेड लूप आना चाहिए, बट बिना नेस्टेड लूप के इसको कैसे बनाया जा सकता है। तो कभी भी कोई भी चीज को प्रिंट कराना होगा तो हम प्रिंट मेथड का यूज करेंगे। बट हमें क्योंकि एक लाइन प्रिंट कराने के बाद एल एन भी लगाना है, क्योंकि नई लाइन पर आ जाए। जैसे कितने स्टार थे पहली रो में हमारे पास, चार, तो डबल कोट्स के अंदर आप चार स्टार लगा दीजिए। डबल कोट्स के अंदर आप कितने स्टार लगा दीजिए, चार। तो प्रिंट पहले ये चार स्टार प्रिंट कराएगा। अब हमको कर्जर को, अब हमें कर्जर को एक नई लाइन पर लेके आना है, तो वो इंपैक्ट किसका होगा हमारा, एल एन का। अब हम ये दूसरी लाइन पर आ गए, तो यहां पर जब हम आए, अगेन मैंने प्रिंट एल एन नाम का मेथड यूज किया और इस डबल कोट्स के अंदर कितने स्टार लगा दिए, तीन स्टार लगा दिए। दूसरी लाइन में तीन स्टार आ गए। फिर एल एन अपना रोल प्ले करेगा, एल एन बोले तो नई लाइन, और यहां पर हमने क्या किया, फिर से प्रिंट एल एन और यहां पर हमने दो स्टार लगा दिए। कितने स्टार लगा दिए, दो स्टार, एंड सो ऑन। यही दौर चलता जाएगा।
इसको बेहतर समझने के लिए मैंने नीचे एक प्रोग्राम दे रखा है। मैं आपको एक सलाह देना चाहता हूं, जब भी कभी आप इस प्रोग्राम को अपने कंप्यूटर में, लैपटॉप में बनाएं, उससे पहले इसे समझे जरूर। मैंने आपको ये बताया था कि अभी बहुत ज्यादा डेप्थ में तो हमें नहीं जाना है, बट java में हर चीज को हम लोग क्लास के अंदर लिखते हैं और क्लास का नाम मैंने क्या लिखा, फॉर टेस्ट, यानी कि टेस्ट करने के लिए। जैसे होता है ना जीना सिर्फ तेरे लिए, तो यहां पर टेस्ट करने के लिए तो फॉर टेस्ट नाम रख दिया है। इस फॉर का एफ बड़ा बनाना है, टेस्ट का टी बड़ा बनाना है। हमारे प्रोग्राम में कुछ हो ना हो, बट मेन का होना बहुत जरूरी है, because our program execution always start from the main method. और उसके बाद जो मैं अभी आपको समझा रहा था वो लिखा। जिस तरह से जिंदगी में एक बैलेंस का होना बहुत जरूरी है, जैसे एक कॉलेज की लाइफ होती है, पर्सनल लाइफ होती है, एग्जाम भी देने होते हैं, खुद के पर्सनल लाइफ के भी बहुत सारे एग्जाम्स होते हैं, आप समझ रहे हैं ना। ठीक उसी तरह से प्रोग्राम के अंदर भी करली ब्रेसेस का बैलेंस होना चाहिए। जैसे ओपन करली ब्रेसेस कितने हैं हमारे पास, दो, तो ठीक हमारे पास दो ही हमारे पास क्लोजिंग ब्रेसेस होने चाहिए। देखिए ईमानदारी से तो ये प्रोग्राम आपको एक्लिप्स आईडी पर बनाने चाहिए, बट ये अज्यूम कर लेते हैं कि अभी आप इतने कंफर्टेबल नहीं है उसमें, तो एक ऑनलाइन कंपाइलर होता है। ऐसे बहुत सारी वेबसाइट्स हैं हमारे पास जिन पर आप इस कंपाइलर को ऑप्ट कर सकते हैं। मैं थोड़ी देर के लिए अपना वीडियो बंद कर रहा हूं क्योंकि मैं टॉप राइट से एक लैंग्वेज सेलेक्ट करूंगा। आप यहां जाएं और थोड़ा सा इंतजार करें, ये कई सारे लैंग्वेजेस के आपको ऑप्शन दे देगा, राइट। यहां से आपने क्या सेलेक्ट किया, java. सो यहां पे ऑलरेडी कुछ कोड लिखा हुआ आ जाता है, राइट। ये कोड आपके पास कुछ लिखा हुआ आ गया, जितना ये कोड लिखा हुआ है उसे हम बॉयलर प्लेट कोड कहते हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, जब भी कभी आप ये ऑनलाइन कंपाइलर का यूज करें, प्लीज डोंट टच इट। आप इस क्लास के नाम को ना छेड़ें, राइट। हमारे प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन मेन से शुरू होता है और जो भी कोई काम करना है वो यहां करेंगे आप लोग। इसकी ब्यूटी एक ये है कि आप सिंपल प्रिंट एल एन लिखो, यहां पर एक ऑप्शन आ रहा हुआ स्निप्ट करके, जस्ट प्रेस एंटर और डबल कोट्स के अंदर चार बार स्टार लगा दीजिए बस, क्योंकि मुझे अगर आपको ध्यान हो तो वहां पर चार ही स्टार प्रिंट हो रहे थे। ये गरीबों का पैटर्न है भाई, जो बच्चे बहुत टेक्निकल होते हैं, जिनको बहुत सारी चीजें आती हैं, आपको भी आएंगी, बट कुछ दिनों बाद आएंगी वो, राइट। हम यहां पर आए और अगली लाइन पर अगेन मैंने प्रिंट एल का यूज किया और यहां पर मैंने कितने स्टार लगा दिए, तीन। अगेन हमने प्रिंट एल का यूज किया, देखिए मुझसे कुछ टाइपो हो गया वहां। हम यहां आए और यहां पर मैंने दो स्टार लगाए and so on guys. Again print L का यूज किया और यहां पर मैंने एक स्टार लगाया। शायद आपको ये बात समझ में आ रही होगी। मैंने सिंपल इसको रन किया, आई हैव एग्जीक्यूटेड इट, और देख रहे हैं आप, पहली रो में चार स्टार, दूसरी रो में तीन स्टार, तीसरी रो में दो स्टार और चौथी रो में हमारे पास एक ही स्टार है। अगर आपको ये समझ में आया हो ना, तो जस्ट आप कमेंट में सिंपल लिखें मेक सेंस, हमको ये समझ में आ गया है, राइट। और मैं आपसे एक चीज और कहूंगा, जब भी कभी आप मेरा कोई भी वीडियो पढ़े, आप उसमें अपनी टॉप थ्री लर्निंग्स बताएं कि आपने इस दस पंद्रह मिनट के या बीस मिनट के वीडियो में आपने नया क्या सीखा। मैं हर कमेंट को रीड करूंगा कि कौन-कौन बच्चा इसमें से क्या सीख रहा है। देखिए, ओरिजिनली, ओरिजिनली तो मुझे आज आपको वेरिएबल्स पढ़ाने थे, राइट। वेरिएबल, आप दुनिया की कोई भी लैंग्वेज ले लीजिए, वेरिएबल तो वेरिएबल ही होगा। तो इसकी मैंने एक डेफिनेशन लिखी, what exactly it is. Variable is a location in memory. Variable एक जगह होती है मेमोरी के अंदर, in that we contain a value, जिसके अंदर हम देखिए variable is a location in in memory which has a name also, उसका एक नाम होता है जिसके अंदर हम एक वैल्यू स्टोर कर रहे होते हैं। मैं तो आपको बताना चाहूंगा, आप वेरिएबल को बेहतर तरीके से समझना चाहते हैं तो जैसे एक कॉलोनी है और उसके अंदर ये कुछ मकान है, हर मकान के अंदर कुछ लोग रहते होंगे, किसी के अंदर दस लोग हैं, किसी के अंदर बीस लोग हैं, और उस मकान का नाम भी होगा। आपने सुने होंगे नाम मन्नत, आशीर्वाद, जलसा, और आपको मुझसे ज्यादा नॉलेज होगी। मैंने इन जगहों के कुछ नाम रख लिए, जैसे ए रख लिया, बी रख लिया। तो कॉलोनी को आप रिलेट करिए रैम से, रैंडम एक्सेस मेमोरी, और इसके अंदर ये दो घर हो गए हमारे। एक घर का नाम हमने ए रख दिया, जिस तरह से हमारे मकान का नाम होता है और उसका एड्रेस भी होता है। हमारे और तुम्हारे मकानों के तो नाम भी नहीं होते।
नॉर्मली हाउस नंबर और इनसे ही काम चला लेते हैं, या लिख लेते होंगे तो वो शीला सदन, शांति कुंज, बट जो बड़े घर होते हैं उनके नाम होते हैं। सेम कॉन्सेप्ट है यार। अगर मैं टेक्निकली आपसे बात करूं, वेरिएबल में तीन चीजें सीखिए। वेरिएबल का नाम क्या है, उसका एड्रेस क्या है, और उसके अंदर आप वैल्यू क्या स्टोर कर रहे हैं। ये तीन चीजें आपको याद रखनी पड़ेंगी, राइट। सो मैं अगर आपकी जगह होता तो मैं सिंपल इससे इतना पता लगाता अभी कि अगर कोई मुझसे ये पूछ लेता भाई व्हाट इज अ वेरिएबल, तो मैं सिंपल, मेरे दिमाग में अब एक इमेज बन गई कि वेरिएबल इज अ लोकेशन, एक जगह है in memory, in memory which has a name, उसका कोई नाम होगा, which has a name and it contains, it contains a value. उसमें वो वैल्यू किस तरह की होगी ये मैं आपको अभी बताऊंगा आगे चल के। सो, यहां पर मैंने कुछ चीजें लिखी, जैसे आपने मैथ वैथ में भी देखा होगा, ये जो मैथ के टीचर होते हैं वो मान लेते हैं कि माना कि ए की वैल्यू टेन है, बी की वैल्यू फाइव है, अब आप इसका ये एल और बी करके मान लेते हैं, राइट। फिर एरिया वेरिया कैलकुलेट करने के लिए बोल देंगे। मैं तो बस आपको ये बताऊंगा, जैसे ही आपने A is equal to ten किया, ये हमारी कोई मेमोरी है, जितने भी हमारे ऑन गोइंग टास्क होते हैं ना, जितने भी हमारे ऑन गोइंग टास्क होते हैं वो नॉर्मली रैम के अंदर होते हैं। वो नॉर्मली हमारे किसके अंदर होते होंगे बेटा? रैम के अंदर। अब हमने दो वेरिएबल बना लिए, ए, तो ये वेरिएबल ए हो गया। अभी मैं ज्यादा टेक्निकल नहीं होना चाहता कि जब ये असाइनमेंट ऑपरेटर होता है तो राइट की वैल्यू लेफ्ट में आती है। जैसे टेन को हमने यहां पर स्टोर करा लिया ना, ऐसे ही ये फाइव हमारा बी में स्टोर हो गया, ये यहां पर दिख रहा होगा। ऐसे बहुत सारे घर हो सकते हैं। मेमोरी को बड़ा ऑर्गेनाइज तरीके से रखा जाता है। अभी मैं आपके सामने वो हैवी हैवी वर्ड यूज नहीं करना चाहता कि स्टैक मेमोरी क्या होता है, हीप मेमोरी क्या होता है। अभी ये सारी बातें हैं हम लोग आगे चल के सीखेंगे, बट मैं आपको दो टर्म जरूर समझाना चाहता हूं। ये ए और बी जो हैं वो वेरिएबल्स हैं, और ये टू क्या है?
एक बंदा जो टेक्निकल नहीं है, एक नॉन टेक्निकल बंदा है, नॉन आईटी बैकग्राउंड का है, वो इससे वैल्यू कहेगा। अगर कोई सेमी आईटी फ़ील्ड से है, सेमी आईटी मतलब लाइक फिफ्टी फिफ्टी, कुछ पुट उसके अंदर आईटी का है, वो इसे कांस्टेंट कहेगा। बट एक हाईफाई बच्चे की बात करूँ ना आपसे, जो अपने आप को टेक्निकल कहना चाहता है, वो इसको लिटरल कहेगा। अगर आज के बाद कोई आपसे टेन पूछे, ट्वेंटी पूछे, ये टेन और ट्वेंटी क्या है, तो आप हमेशा इनको इंटीजर लिटरल कहा करें। इनको क्या कहना चाहिए? इंटीजर लिटरल। मैं जानता हूँ आदतें बदलने में, हैबिट को बदलने में वक्त लगता है। अगर कोई आपसे कहिए सिंगल कोर्स में ए दे रखा है मैंने, which is known as the character literal, इसको बेटा हम क्या कहेंगे? We say it is the character literal. ऐसे कुछ टर्म मैंने आपको इसमें बताए, A is equal to ten, B is equal to five. मेरा अभी मैं बहुत ज्यादा डेप्थ में नहीं जाना चाहता कि मैं आपको ऑपरेटर पढ़ाने लग जाऊँ यहाँ या एक्सप्रेशन पढ़ाने लग जाऊँ। मेरी मजबूरी थी कि यहाँ पर ये टर्म आ गया है। सो, मुझे ऐसा लगता है, मुझे ऐसा लगता है कि ये टर्म आपको थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। मैं एक चीज और बताना चाहता हूँ, अगर आप वेरिएबल को तोड़ेंगे तो वेरी का मतलब होता है चेंज होना और एबल का मतलब होता है उसमें वो कैपेबिलिटी है जिसमें चेंज होने की कैपेबिलिटी हो, उसे बेसिकली हम वेरिएबल कहते हैं। जैसे मैंने कहा a is equal to ten, और ये जो सेमीकॉलन होता है ना, इसको बेसिकली हम लोग स्टेटमेंट टर्मिनेटर भी कहते हैं। इसको बेसिकली क्या कहा जाता होगा? स्टेटमेंट टर्मिनेटर। तो नॉर्मली कहीं ना कहीं मेमोरी में एक जगह बनी होगी जिसका एक नाम रखा गया होगा विच इज ए, और इसके अंदर गारंटी से एक वैल्यू रख गई होगी विच इज व्हाट टेन। बट मान के चलिए कुछ देर बाद अगर कोई एक ही वैल्यू को फाइव कर दे, बिलीव मी जगह वही रहेगी, जगह वही रहेगी और ये टेन हट जाएगा और उस जगह पर क्या आ जाएगा बेटा? फाइव। क्योंकि एक नॉर्मल वेरिएबल में आप एक समय पर, एक नॉर्मल वेरिएबल में एक समय पर आप एक ही वैल्यू रख सकते हैं, या तो उसमें टेन होगी या फिर उसके अंदर फाइव होगी। तो इसको अगर आप बहुत बेहतर तरीके से समझना चाहते हैं तो एक प्रोग्राम इस पर भी बनाते हैं। ये बार बार मैं आपको रिपीट करता रहूँगा जब तक आप मुझसे ये नहीं कहेंगे कि सर अब हमें समझ में आ गया ये। आप भूल ही नहीं सकते। नॉर्मली एक क्लास बनी, एग्जीक्यूशन मेन से शुरू होता है। हमने स्ट्रिंग टाइप का एक वेरिएबल बनाया। We are creating one variable जो कि स्ट्रिंग टाइप का है। स्ट्रिंग का मतलब होता है बेटा सीक्वेंस ऑफ द कैरेक्टर, जैसे DD Singh. अभी मैं इसके बारे में बहुत ज्यादा बताना नहीं चाहता आपको, फिलहाल बस इतना समझ लो कि स्ट्रिंग को बेसिकली हम लोग सीक्वेंस ऑफ द लेटर कहते हैं, जिसकी सबसे बड़ी पहचान क्या है बताएँ? ये डबल कोट्स के अंदर इंक्लोज्ड होता है। मैंने यहाँ पर अपनी एज दे दी है, मैं सच एज, सच वाली एज नहीं बताऊँगा आपको, एज 40। अब इसको अगर आपको स्क्रीन पर प्रिंट कराना ना, तो हमारे पास प्रिंट कराने के लिए तो वही प्रिंट और प्रिंट एल एन मेथड होते हैं। एक बात आप ध्यान से सुनना, डबल कोट्स के अंदर हम किसी भी चीज को लिखेंगे वो एज इट इज स्क्रीन पर प्रिंट हो जाएगा। भगवान के लिए इस प्लस को एडिशन तो मत कहना। एडिशन कब कहते हैं पता है? जब कभी इस प्लस के दोनों तरफ न्यूमेरिक वैल्यू होती है। बट अगर इस प्लस के किधर भी एक साइड अगर नॉन न्यूमेरिक वैल्यू है, कैसी वैल्यू है मेरे भाई? नॉन न्यूमेरिक वैल्यू है, तो ऐसे केस में इसको हम कॉन्केटिनेशन ऑपरेटर कहते हैं। हम इसे कैसा ऑपरेटर कहेंगे? कॉन्केटिनेशन ऑपरेटर कहेंगे। Concatenation operator. We can not say this is like addition operator. ऐसे ही मैंने लिखा एजेस। मैं आपको ऑलरेडी ये बात बता चुका हूँ कि डबल कोट्स के अंदर आप कुछ भी लिखें वो एज इट इज स्क्रीन पर प्रिंट होगा, राइट? वह एज इट इज किस पर प्रिंट होगा? स्क्रीन पे। यहाँ पर अगेन फिर मैंने प्लस का यूज किया, which is the concatenation operator, और यहाँ पर हमने एज की वैल्यू को प्रिंट करा दिया। We are printing the value of age. Simple, जब आप इसे प्रिंट कराएँगे ना तो नाम में आ जाएगा डीडी और एज में आ जाएगा 40। बट मैं अभी इस नाम से मुझे ठीक नहीं लग रहा, I want to change my name. मैंने अपने बेटे का नाम लिख दिया। Let's say name is equal to Dev Singh and he is 11 years old. तो आपको मैं ये समझाना चाहता था कि जिस तरीके से पहले ये दो वेरिएबल बने होंगे और पहले वाले वेरिएबल में पहले क्या होगा, DD Singh. हालाँकि मैं आपको समझने के लिए ऐसे बता रहा हूँ, बट ये बात सच नहीं है। अभी मैं आपको डेटा टाइप्स के बारे में ज्यादा अंदर नहीं ले जा रहा हूँ। मैंने तो आपको पढ़ाया ही नहीं कि वैल्यू टाइप क्या होता है, रेफरेंस टाइप क्या होता है, what do you mean by primitive data types या रेफरेंस डेटा टाइप्स या नॉन प्रिमिटिव, मैंने तो नहीं बताया अभी। फिलहाल एज में भी मैंने क्या रख दिया पता है, 40। यहां नाम में DD Singh आ गया, एज में 40 आ गया। और जब आप प्रिंट कराएँगे तो ऑब्वियस है नाम में इस जगह पर DD Singh और एज में 40 आएगा। But once you change the value, क्योंकि आप ये जानते हैं कि एक समय पर एक वेरिएबल में, एक समय पर एक वेरिएबल में एक ही वैल्यू हो सकती है। तो जहाँ पर DD Singh होगा वहाँ पर अब क्या हो गया होगा बताना मुझे, देव सिंह। जहाँ पहले 40 था वो हट गया होगा और उस जगह पर अब हमारी क्या वैल्यू हो गई होगी, 11। मुझे पूरी उम्मीद है ये बात आपको जरूर समझ में आ रही होगी। जब आप इस नाम और एज की वैल्यू को प्रिंट कराएँगे ना, अब के इसी जगह पर देव सिंह और क्या आएगा पता है बेटा, 11 आएगा। इस प्रोग्राम में <clears throat> अभी कुछ गैप्स होंगे आपके लिए, वो हम सीखेंगे। मैंने पुराना ये कंटेंट हटा दिया। कोई मुझे बता सकता है कि ये कोड तो हमें बार-बार लिखना पड़ता है, इस कोड को हम क्या कहते हैं? मैं आपके बस मेरा जो पुराना वाला वीडियो है उसकी नॉलेज टेस्ट करना चाहता हूँ, मैं उसकी नॉलेज टेस्ट करना चाहता हूँ। सो, जो ये वाला कोड है, अगर इसका आंसर आपने बॉयलर प्लेट कोड बोला है, कौन सा कोड? बॉयलर प्लेट कोड, इसका मतलब आपने पुराना सेशन देखा होगा। चलिए अभी मैं आपको ये प्रूव करने जा रहा हूँ कि एक समय पर वेरिएबल में एक ही वैल्यू आती है और जब भी कभी हम कोई नई वैल्यू उसके अंदर डालते हैं तो पुरानी वैल्यू उसमें से हट जाती है। तो मैंने लिखा स्ट्रिंग नेम और यहाँ पर मैंने लिखा DD Singh. एक चीज का ध्यान रखना, java केस सेंसिटिव है, स्ट्रिंग का एस कैपिटल लिखा है तो फिर आपको इसे कैपिटल ही लिखना है। ये क्यों लिखा है ये बाद की बात है, राइट। मैंने लिखा इंट एज और यहाँ पर लिखा मैंने 40 और उसके बाद मैं इसे प्रिंट कराना चाहता हूं। प्रिंट एल एन मैंने लिखा नेम इज, और मैं जानबूझकर नाम को इसके अंदर लिख रहा हूं, which is absolutely wrong. Print L N और मैंने लिखा एज इज एज। ये आंसर जो है ना वो एक्सपेक्टेड नहीं है भाई। अभी जो आंसर आएगा वो क्या आएगा पता है? नेम इज नेम और एज इज एज। क्यों आया बताए? क्योंकि डबल कोट्स के अंदर आप कुछ भी लिखते हैं वो एज इट इज स्क्रीन पर वैसे ही आ जाता है। Name is name, age is age, but हमें तो इसकी वैल्यू चाहिए थी ना। तो आपको क्या करना पड़ेगा, डबल कोट्स यहां पर बंद किया, देन यहां पर प्लस लगाया आपने और यहां से इस प्लस को हटाया, अगेन एजेस यहां डबल कोट्स लगाया, फिर प्लस किया और यहां से इस डबल कोट्स को हटा दिया। सो, मुझे ऐसा लगता है नेम इज नेम और एज इज एज, ये प्रिंट हो रहा होगा। देखिए अब बिल्कुल एक्सपेक्टेड आंसर आएगा भाई, नेम इज DD Singh और एज इज व्हाट 40। बट मुझे ये भी तो प्रूव करना है कि आ, इसकी वैल्यू चेंज हो जाती है। So how we can do it, name is equal to, मैंने यहां पे देव का नाम लिखा, देव सिंह, और age is equal to, age is equal to what we can put, let's say 11। Then again ये दोनों ही मैसेज मैंने जस्ट कॉपी कर लिए ऊपर से एंड पेस्टेड अगेन, राइट। फिर से रन कराइए इसे, टेकिंग सम टाइम। देखिए पहले नाम डीडी और एज 40, दूसरे वाले केस में नाम देव सिंह और एज क्या है हमारी 11। क्या ये बात आपको भी डाइजेस्ट कर रही है? नाम डीडी एज 40, नाम देव और एज 11। मुझे पूरा विश्वास है कि आपको यहां तक की बात समझ में आई जरूर होगी। तो अगर अभी तक की क्लास को अगर मैं कंक्लूड करूं तो मैंने एक प्रिंट, पैटर्न प्रिंट कराने का प्रोग्राम बताया था। इसमें बस मेरा मेन एजेंडा आपको प्रिंट एल एन में एल एन का इंपॉर्टेंस बताना था कि आखिर में कंट्रोल जो होता है, कर्जर जो होता है, उसे एक लाइन से हम दूसरी लाइन पर कैसे लेके आते हैं, नंबर वन।
दूसरी चीज, मैंने वेरिएबल के बारे में बताया कि मेमोरी के अंदर एक लोकेशन होती है, उसका कोई नाम होता है, उसका कोई एड्रेस भी होता है। इसके बारे में आगे चल के मैं चर्चा करूंगा। इन दैट हम कोई वैल्यू एक स्टोर इसके अंदर कर सकते हैं। मैंने आपको कुछ लिटरल करके एक टर्म सिखाने की कोशिश की और इसके ऊपर मैंने एक छोटा सा आपको प्रोग्राम बना के दिखाया। आपको ये जानकारी कैसी लगी आप मुझे प्लीज कमेंट में जरूर बताना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करिए, इसको शेयर करिए। Thank you so much guys.